अगर आप भी उपवास में ज़्यादा तला और भुना नहीं खाते हैं और चाहते हैं कि कोई ऐसी रेसिपी बन जाए जो कि ऑयल फ्री हो और साथ में हेल्दी भी हो, तो आज हम बनाने वाले हैं इस तरह की दो रेसिपी। दोनों में ही मल्टीविटामिन्स, प्रोटीन और हाई फाइबर है और दोनों के हेल्थ बेनिफिट्स भी बहुत सारे हैं और टेस्ट तो आपको खाने के बाद ही पता चलेगा। तो चलिए बनाते हैं इन दोनों रेसिपी को। सबसे पहले हम बनाएंगे makhana kheer. इसके लिए मैंने ले लिए हैं 50 ग्राम के आसपास मखाना या लोटस सीड्स। मखाने को अच्छे से साफ़ कर लेना है। मखाने में हाई फाइबर, कैल्शियम और प्रोटीन होता है। इन्हें अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करिए। इन्हें हमने साफ़ कर लिया है, हम इन्हें रोस्ट करेंगे। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई गरम कर ली है और उसमें मखाने को डालेंगे और इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच घी। साथ में मैंने ले लिए हैं पाँच काजू, इन्हें भी इसमें डालकर रोस्ट कर लेंगे। मखाने बहुत जल्दी रोस्ट हो जाते हैं, दो से तीन मिनट के अंदर ही। और माइक्रोवेव में मखानों को कैसे रोस्ट करना है पहले के video में मैंने बताया है। इस तरह से स्टर करते जाएंगे और दो से तीन मिनट में मखाने अच्छे से रोस्ट हो जाते हैं। मखाने रोस्ट हो गए हैं, इन्हें हमने मिक्सी के जार में निकाल लिया है। आप देख सकते हैं अच्छे से क्रंच आ गया है मखाने में और इन्हें हम ग्राइंड कर लेंगे। इन्हें हमने दरदरा पीस लिया है, एकदम बारीक पाउडर नहीं बनाना है। और हम कढ़ाई में आधा छोटा चम्मच घी डालेंगे और इसमें डालेंगे एक चम्मच सिंघाड़े का आटा। इसे हम भून लेंगे। ये ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप डालेंगे तो खीर काफ़ी क्रीमी और गाढ़ी बनकर तैयार होती है, साथ में टेस्ट भी अच्छा आता है। और हमने फुल क्रीम दूध लिया है, हाफ लीटर है, और इसे तीन चार बॉयल आने तक अच्छे से उबाल लेंगे। और एक बड़ी चम्मच मैंने गीला नारियल किस लिया है। इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है खीर में। दूध अच्छे से बॉयल हो गया है। हमने जो मखाने ग्राइंड किए थे दूध में डालेंगे और साथ में जो सिंघाड़े का आटा भुना था उसे भी ऐड कर देंगे। अगर आप इलायची का पाउडर उपवास में खाते हैं तो वो भी ऐड करिए, काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा उससे भी। मैंने इसमें यूज़ नहीं किया है। और हमने जो नारियल को पिसा था उसे भी ऐड कर देंगे। और मैंने यहाँ पर दो बड़े चम्मच के आसपास गुड़ लिया है। ये केमिकल फ्री गुड़ है। आप चाहिए तो शुगर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं और आप जितना मीठा खाना चाहते हैं उतना यूज़ कर सकते हैं। इसे भी हम खीर में ऐड कर देंगे।
और फाइनली खीर बनकर तैयार है। इसे हम सर्व कर लेंगे। इसे आप गरम-गरम भी खा सकते हैं और ठंडा करके भी खा सकते हैं। दोनों ही तरीके से इसका टेस्ट बहुत ही रिच होता है खाने में। तो ये खीर आप ज़रूर ट्राई करिए। इसे उपवास में भी बनाइए और ऐसे भी अपनी डाइट में आप इसे शामिल कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। इसके बाद हम बनाएंगे शकरकंद का चाट। तो शकरकंद का चाट बनाने के लिए मैंने चार शकरकंद को उबाल लिया है। इन्हें हम कट कर लेंगे। बॉईल करते समय आप ध्यान रखिए, बहुत ज़्यादा ओवर कुक भी नहीं करना है और ये कच्चे भी ना रहें, नहीं तो खाते समय ये गले में फंसते हैं। तो परफेक्ट तरीके से इन्हें बॉईल करना है। और शकरकंद को माइक्रोवेव में कैसे बॉईल करना है ये मैंने पहले के video में बताया है। बहुत आसानी से ये माइक्रोवेव में बॉईल हो जाते हैं। इस तरह से हमने सारे शकरकंद को कट कर लिया है। इसमें डालेंगे एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर और सेंधा नमक स्वाद अनुसार, और इसमें बारीक काट कर डालेंगे हरा धनिया। इन तीनों चीज़ों से ही शकरकंद का चाट बहुत टेस्टी बनता है। और इसे इस तरह से टॉस करके मिक्स कर लेंगे। चाहिए तो आप इसमें लेमन जूस या फिर अमचूर पाउडर का यूज़ भी कर सकते हैं। चाट अच्छे से मिक्स हो गया है और हम इसे सर्व कर लेंगे। तो देखा फ्रेंड्स, कितनी आसानी से ये दोनों रेसिपी बनकर तैयार हो जाती हैं, जो कि खाने में हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। आप इन दोनों रेसिपी को उपवास के लिए ज़रूर ट्राई करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए eat healthy, stay healthy, take care and bye bye. Thanks for watching and जय माता दी।